आगया है आपका होसें दोस राहुल भोज और स्वाधत है आपका फीपा फूज में बताने के लिए आपको जरुरी बात कि कैसे विग बोस 2020 यानि की सीजन 14 जो है वो बन सकता है एक हिट सीजन कुछ points है कुछ reasons है वो मैं आपको बताता हूँ ध्यान से सुनियेगा दोस्तों सबसे पहली और major important बात तो ये है कि ये Corona pandemic के बाद television जगत में सबसे बड़ा reality show बनकर आ रहा है हमें पता है कि किस तरीके से colors ने इसमें पानी की तरफ ऐसा भाया है हमें पता है कि किस ने किसे 40 से 45 दिनों के अंदर अंदर वो जो futuristic set है वो बनके तयार हो गया है हमें पता है कि contenders का लोग कितना जादा wait कर रहे हैं इंतजार कर रहे हैं ऐसे में दोस्तों आपको बता दू तो इस घर के अंदर वो सारी सुविधाय मौजूद होंगी जो कि कह ekmers जो है जो audiences है वो जाने के लिए और अगदम से बेचायन होते हैं विकारार होते हैं For an example ML जाना किसे lot नहीं लगता 사랑 for an example spa करवाना किसे lot और अउतफ शॉपिंग सेंटर करने जाना किसे lot अचने लगता फिर theater उना किसे अचनी लगता ऑप पिक्छर देखना दोस्तों तो बिग बॉस में इस बार जिस तरीके से तड़का लगाया जाएगा जिस तरीके से घुमाया रहे हैं सीन तो यहां पर साफ तॉट पर है कि इस बार का सीजन भी हिट जाएगा अब कितना हिट जाएगा क्या ये सीजन 13 से ज्यादा हिट जाएगा या नहीं इसका हमें इंतिजार करना पड़ेगा बट दोस्तों ये पहला रीजन है दोस्ता सबसे बड़ा रीजन सिधा चुकला, गौहर खान और हीना खा ये तीनों कंटेंडर्स ने दिल जीता है ओडिन्स का दिल जीता है, एक अलग पहचान बनाई है एक अलग नाम बनाया है तो ऐसे में जब ये लोग जो हैं ग्रैंड प्रेमेर एपिसोड में आएंगे और उसके बाद जाके ये जब हैं घर के अंदर जाएंगे और धमाका मचाएंगे तो तो बनता है तीसी मेंजर इंपॉर्टेंट बात कि हमें देखने को मिल सकती है सिडनास की अमेजिंग ब्रिलियंट जोडी जिसको हमने सीजन तेरा में भी एप्रिशेट किया था और हमने दिल से दिल से कहा था कि वा यार क्या जोडी है यह भी हो सकता है कि घर के अंदर वो ध्माका मचा है So over and on सारी ही चीजों को मिला कर मैं कह सकता हूं कि यह सीजन हो सकता है और सूपर डूपर हो सकता है आपको क्या है कहना, कमेंज सेक्शन में जरूर बताओं नया हूं चैनल में कमेंट करें और मुझे सपोर्ट जरूर करें थैंक्यू सो मच